नमस्कार, आप सुन रहे हैं kahani gold. आइए दोस्तों सुनते हैं अवधेश श्रीवास्तव जी की लिखी कहानी दरार। स्टेशन से दीदी का घर बहुत दूर नहीं है, फिर भी मैंने रिक्शा कर लिया है, क्योंकि मुझे दीदी के घर वालों का डर था कहीं वो यह ना सोचें कि मैं पैदल आया हूँ और मेरे एक रुपए के लोभ से दीदी की बेइज्जती हो जाए। रिक्शा धीमी गति से चौड़ी फैली सड़क पर खिसकने लगा। मेरी आंखों के सामने दीदी के घर का रास्ता घूमने लगा। इसी सड़क की सीध में आगे एक चौराहा पड़ेगा। उस चौराहे से दाएं घूमकर करीब आधे फरलांग के बाद विक्टोरिया पार्क पड़ेगा। पार्क के सामने वाली कोठी जगमगा रही होगी। वही कोठी दीदी का घर है, जहां दीदी को कैद हुए पांच वर्ष व्यतीत हो चुके हैं। सच कहूं तो दीदी के परिवार वालों से मुझे नफरत हो गई है। उनके रईसी ठाट बाट से मेरे मन में क्रोध उबलता है। इस क्रोध के बीच दीदी भी आ जाती हैं। हालांकि दीदी का कोई कसूर नहीं होता है। मानती अक्सर दीदी के ससुराल की तारीफ पड़ोसियों से करने बैठ जाती हैं। वो तारीफ हाँकना शुरू करती, मैं उनसे बहस करने लग जाता हूँ। बहस में जीत न पाने के कारण माती बाद में घंटों लंबा लेक्चर दे डालती। तुझ जैसे निकृष्ट कोई नहीं होगा दुनिया भर में। कोई बहन के फलने फूलने पर भी जलता है। हर माँ बाप चाहते हैं कि उनकी बेटियां बड़े घराने में जाएं। तू मेरी बेटी के पीछे क्यों पड़ा रहता है? तेरे बाबूजी ने इतना व्यवहार कर लिया है, तेरे दरवाजे पर तो कोई धूकने भी नहीं आएगा। अभी तो कुछ है नहीं, तब इतना घमंड। तुम्हारी औलादें होंगी तब देखूंगी। माती लेक्चर के अंत में अपनी कोख को ही कोसती, जिसने मुझ जैसा लड़का पैदा किया। दीदी की शादी के बाद मैं उनसे सिर्फ दो बार मिला हूँ। पहली बार रिंकू के जन्म पर और दूसरी बार पीएससी की परीक्षा के समय। वहाँ जाने पर हर बार बड़ा अजनबीपन सा महसूस होने लगता है, इसलिए मैंने इस बार बहुत आनाकानी की थी। माती को बहुत समझाने की कोशिश की थी। क्या होगा माँ जाकर, वे लोग बड़े आदमी हैं, रिश्तेदारी बराबर वालों से मेल खाती है। उनका कार्ड आया है, कार्ड की मान मर्यादा रखनी होगी। माती अपने हठ पर डटी थी। हमने अपनी बेटी दी है, हमें तो झुककर ही चलना होगा। वहां जाने में मेरा दम सा घुटता है। आखिर अपनी भी तो कुछ इज्जत है। मुझे गुस्सा आ गया था। अगर तुम्हें जाना पड़े तो कुछ पता चले।
बड़े आए इज्जत वाले, वहाँ तुम्हें लोग मारने लग जाएंगे। तुम जवान होकर घर में बैठे रहो और हम ब्याह बारातों में जाएं। माती ने मेरी एक न चलने दी थी। सामने वाली गुप्ताइन चाची से रुपए उधार लेकर दो चालीस चालीस रुपए वाली धोतियां खरीद लाई थीं। मुझे पच्चीस रुपए टिका दिए थे, लेकिन न जाने के सौ बहाने के हिसाब से मैं अकड़ गया था। पच्चीस रुपए में इलाहाबाद तक का सफ़र मुझसे न होगा। हालांकि मेरे पास पचास रुपए अलग से थे, जो मुझे एक नई ट्यूशन की पेशगी मिले थे। मेरी अकड़ पर बाबूजी की आंखें मुझे घूरने लगी थीं। उन्होंने खाट पर लेटे लेटे अपनी मार्किन की बनियान की जेब से दस का एक तुड़ा मुड़ा नोट फेंका था। मुझे मजबूरी में तैयारी करनी पड़ी। रास्ते के पूरे सफ़र में मैं दीदी की सास के तमतमाए गिलौरी भरे चेहरे से आतंकित रहा हूँ। मैं पिछली बार बहुत बच बच कर रहा था, फिर भी मेरी दीदी की सास से एक इंटरव्यू नुमा मुलाकात हो ही गई थी। मेज पर रखी चाय को उन्होंने हाथ के इशारे से पीने को कहा था। मैंने चाय पीना शुरू किया था और उन्होंने लेक्चर देना। जाने कितने अच्छे अच्छे रिश्तों को मना करना पड़ा। संजय बेटे की तकदीर ही खराब थी जो इतनी थर्ड क्लास शादी हुई। मास्टर साहब ने हमारी बेइज्जती कर दी। लेने देने की बात तो छोड़िए, हमारे मेहमानों को सब्जी भी ढंग की न खिला सके। तुम्हारी बहन की सुंदरता ने हमारे बेटे को फांस लिया। तुम लोग कायस्थ हो भी या नहीं, तुम्हारा रहन सहन तो कायस्थों जैसा नहीं है। अपमान भरे न जाने कितने वाक्य चाय के साथ मेरे गले से उतरकर मेरे जिस्म में फैल गए थे। दीदी की शादी बड़े घराने में होना एक आकस्मिक संयोग था। बाबूजी उन दिनों इलाहाबाद के जीआईसी में लेक्चरर थे। जीजा जी को ट्यूशन पढ़ाने उनके घर जाते थे। कभी कभी वे किसी न किसी प्रॉब्लम को लेकर घर भी पूछने आ जाते थे। न जाने कब उन्होंने दीदी को देख लिया और अपने माँ बाप से फरमाइश कर दी कि मैं मास्टर साहब की लड़की से शादी करना चाहता हूँ। शादी के लिए जीजा जी के अलावा कोई भी तैयार नहीं था। इनके माँ बाप को यह रिश्ता राजा भोज और गंगू तेली का सा लग रहा था। बात बड़े घराने की थी, इसलिए माती और बाबूजी भी डर रहे थे। दीदी की अवस्था भी संदिग्ध थी, क्योंकि यह सब वन साइड अफेयर जैसा था। लेकिन लड़की होने की वजह से वे कुछ कहने की स्थिति में न थी। उसी बीच बाबूजी रिटायर हो गए थे। हम लोग दादाजी द्वारा बनवाए गए मकान में कानपुर आ गए थे। जीजा जी के पिताजी का शादी के लिए हाँ वाला खत कानपुर ही पहुंचा था। बाबूजी ने प्रोविडेंट फंड और कुछ उधार का पैसा मिलाकर अच्छी तैयारी की थी।
लेकिन इज्जत धूल में मिल ही गई थी। शराब के नशे में धुत जीजाजी के पिताजी ने सब्जी की कटोरियों को फेंकना शुरू कर दिया था। बाबू उनके पैर पकड़े घंटों माफी मांगते रहे थे, लेकिन उन्होंने तहसीलदार होने का पूरा रौब बाबूजी पर उतार दिया था। बाबूजी फिर भी खुश थे, उनके सिर से दीदी का बोझ उतर गया था। मैं मूक बना सामाजिक रीति रिवाजों के माध्यम से दीदी की सुंदरता का अपहरण देखता रहा। ससुराल वालों का सारा गुस्सा दीदी पर उतरा। शादी के बाद वे कभी माती, बाबूजी और छोटे भाई बहन का मुंह नहीं देख पाईं। बेजान खतों से ही अपने प्यार को जिंदा रखने की कोशिश की। साहब आगे बारात जा रही है, कहियो तो गलियों से निकाल ले चलूं। अचानक रिक्शे वाले ने चौंकाया। सोचने की श्रृंखला टूट गई थी। अतीत की स्मृतियों ने वर्तमान में लाकर पटक दिया। मुझे मन ही मन शादियों के लिए मौसम बनाने वालों पर झल्लाहट हुई। चाहे जिधर से ले चलो यार। मैं यह कह तो गया, लेकिन मन ही मन डरा भी कि रिक्शे वाला बारात का बहाना करके कहीं और न ले जाए। गलियों में खड़े पुराने मकान देखकर मुझे अपना मकान याद आ गया, जो अब गिरने की स्थिति में आ गया है। जिस स्थिति में दादाजी ने मकान सौंपा था, बाबूजी उस स्थिति को भी बराबर न रख सके। पुताई के अभाव में दीवारें धुंधली हो गईं, छतों में दरारें पड़ गईं, किसी जगह की ईंट उखड़ गई या प्लास्टर हट गया तो उसे दोबारा बनवाने की नौबत नहीं आई। आर्थिक स्थिति ढुलमुल होने की वजह से सिर्फ इतना ही नहीं हुआ, बल्कि सोफे और कुर्सियों की बुराइयां उधड़ गईं, जिन्हें कबाड़ में शामिल कर दिया गया। पलंग से पलंग पोश के चिथड़े बनकर हट गए। परिवार निम्न मध्यवर्गीय सीढ़ी से उतरकर निम्न वर्ग में आ गया। रोटी, कपड़ा और भाई बहन की पढ़ाई लिखाई आदि का खर्च बमुश्किल मेरी और बाबूजी की ट्यूशन से निकलता। मैंने दूर से ही देखा, दीदी का हवेली नुमा घर जगमगा रहा है। मेरे मन में तसल्ली सी आई कि रिक्शे वाले ने मुझे सही जगह पहुंचा दिया। मुझे अब साफ दिखाई देने लगे हैं अंग्रेजी में बल्बों से जगमगाते शब्द, बीना वेड्स सुदेश। रिक्शे वाले को मैं वहां तक घसीट ले गया जहां तक भीड़ व्यवधान न बनी। उतरकर मैंने रिक्शे वाले को पैसे दिए। एयर बैग को कंधे पर टांग मैं भीड़ को काटता हुआ अंदर चला गया। बिजली की सजावट से ऐसा लग रहा है जैसे यह शादी के लिए नहीं, बल्कि बिजली की नुमाइश दिखाने के लिए लगाई गई हो। एक तरफ ऑर्केस्ट्रा पर फिल्मी धुन चालू है तो दूसरी तरफ लाउडस्पीकर पर फिल्मी गीत सुनाई दे रहा है। लाइन से बड़े सोफों पर बच्चे शोर मचा रहे हैं। कॉफ़ी मशीन से कॉफ़ी का मग भर भर कर लोग लुत्फ उठा रहे हैं। वातावरण में चहल पहल, खुशी और उल्लास भरा हुआ है। लेकिन मैं इस सबसे कटता हुआ किसी ऐसे व्यक्ति की तलाश करने लगा जो परिचित हो। एकाएक मेरी नज़र दीदी के ससुर पर पड़ी, जो तख्त पर बैठे किसी से बात करने में व्यस्त थे।
जैसे ही वे खाली हुए, मैंने तुरंत उनके पैर छुए। मुझे देखते ही उनके चेहरे पर आश्चर्य सा पुत गया, लेकिन उन्होंने आश्चर्य को मुस्कुराहट में ज़बरदस्ती बदल लिया। अमित आ गए और मास्टर साहब, बाबूजी की तबीयत ठीक नहीं है, मैंने बहुत ही सहज होकर उन्हें बताया। अरे नंदू, इधर तो आ, उन्होंने एक व्यक्ति को पुकारा। हाँ बाबूजी। वह व्यक्ति यंत्र चालित सा आकर खड़ा हो गया। इन्हें संजय बाबू के कमरे में पहुंचवा दो। मैं उस व्यक्ति के पीछे पीछे चलने लगा। खुले गन में आकर उस व्यक्ति ने स्वर तेज किया, मालकिन मालकिन। उसके स्वर को सुनकर थोड़ी देर बाद ही भीड़ से छटकर दीदी की सास बाहर आ गई। मैंने न चाहकर भी तीव्र गति से उनके पैर छुए। मुझे देखते ही उनके चेहरे पर भी आश्चर्य सा पुत गया। गिलौरी भरे मुंह को उन्होंने चलाया। क्या अकेले आए हो? जी, मैंने संक्षिप्त सा उत्तर दिया। दीदी की सास कुछ और पूछती तभी वह व्यक्ति बोला, मालकिन बाबूजी ने कहा है कि इनको संजय बाबू के कमरे में पहुंचा दो। अच्छा अच्छा, तुम बाहर जाओ। दीदी की सास ने उस व्यक्ति को उपेक्षा की दृष्टि से देखा। दीदी की सास कुछ देर गुमसुम से खड़ी रही। फिर उन्होंने आंगन के कोने में बैठी औरतों में से एक को बुलाया। औरत के पास आते ही उन्होंने रौबीला स्वर फेंका, ये बहू जी के भाई हैं, इन्हें बहू के कमरे तक पहुंचा जाओ। बहू के भाई जी? उस औरत ने भी मुझे आश्चर्य से देखा। मन की अजीब स्थिति में मैं उस औरत के पीछे पीछे हो लिया। दो जीने का सफर तय करने के बाद उस औरत ने एक कमरे का दरवाज़ा खटखटाया। बली, दरवाज़ा खोलो, तुम्हारे भाई जी आए हैं। कुछ क्षणों बाद दरवाज़ा खुला तो देखा दीदी खड़ी हैं। मैंने उनके पैर भी छुए। अमित तुम आओ आओ। उन्होंने एक सोफे पर बैठने के लिए इशारा किया। मुझे चमकीले कालीन पर चलने में संकोच हुआ, लेकिन दीदी के कहने पर बैठ गया। दीदी भी मेरे पास आकर बैठ गई। मैं देखता हूँ दीदी की आंखों में ढेर सारा प्यार उमड़ आया है। अमित, खत का जवाब क्यों नहीं देते हो? दीदी बनारसी साड़ी में बहुत अच्छी लग रही हैं। इधर कुछ ज़्यादा ट्यूशनें रहीं इसलिए बिजी रहा हूँ। मैंने बहाना बनाने की कोशिश की। माती कैसी हैं? उन्होंने एक और प्रश्न किया। माती, बाबूजी, राजेश और रजनी सभी ठीक हैं। मैंने दीवार पर लगी मॉडर्न आर्ट की पेंटिंग को समझने की कोशिश की। रजनी ने लिखा था कि माँ को दिखता कम है। माती की आंखों में मोतियाबिंद उतर आया है। डॉक्टर का कहना है कि ऑपरेशन करना होगा। पूरे दो सौ रुपये का खर्च है। मैंने पेंटिंग की ओर से नज़र हटा ली। तुम्हारी सर्विस कहीं नहीं लगी? उनके चेहरे पर निराशा की परतें उभर आईं। कई रिटर्न टेस्ट और इंटरव्यू दे चुका हूँ, शायद कहीं नाम आ जाए। मैंने उन्हें आश्वस्त करने की कोशिश की।
एमएससी किए पूरे तीन साल हो गए हैं, लेकिन अभी तक उन्होंने नज़रें मेरे चेहरे पर गड़ा दी। पीएचडी में रुकावट ना आती तो अभी तक डॉक्टरेट मिल गई होती। उससे लेक्चररशिप मिलने के चांस बेटर हो जाते। मैंने यह बेतुकी बात कहकर मन ही मन अपनी गरीबी पर अपने आप को कोस लिया। वातावरण में खामोशी तैरने लगी। मेज पर रखी पत्रिकाओं में से एक को उलटना पलटना शुरू कर दिया। दीवार पर लगी घड़ी आठ बार टन टन कर चुप हो गई। रजनी के लिए कहीं बात चल रही है? पाँच मिनट के बाद दीदी ने वातावरण की खामोशी तोड़ी। हाँ, बात तो कई जगह चल रही है, अक्सर पैसों पर आकर रुक जाती है। मैंने फीकी हँसी बिखेरी। आजकल क्लर्कों ने भी अपने रेट हाई कर दिए हैं। सच कह रहे हो अमित, उन्होंने मेरी बात को समर्थन देते हुए कहा। शबीना की शादी जिस लड़के से हो रही है वह भी रिजर्व बैंक में सिर्फ क्लर्क ही है और बात जाकर बीस हजार और स्कूटर पर तय हुई। बीस हजार और स्कूटर? मेरे मन में तो कभी कभी आशंका उठती है कि कहीं रजनी अनब्याही न रह जाए। तुम्हारे जीजा जी ने बहुत झगड़ा मचाया। उनका कहना था कि इतने में तो आईएएस और पीसीएस लड़के भी तय किए जा सकते हैं। लेकिन जीजा जी की बात क्यों नहीं मानी गई? मैंने उन्हें बीच में ही टोक दिया। अच्छा कायस्थ घराना है, काफ़ी ज़मीन जायदाद है, पुराने रईस हैं। इन्हीं सब बातों को देखकर पिताजी ने किसी की चलने न दी। एक बात तो माननी पड़ेगी, बीना दीदी का भाग्य बहुत अच्छा है। इधर उनकी शादी तय हुई, उधर पिताजी को डिप्टी कलेक्टर के लिए प्रमोशन ऑर्डर मिल गया। पिताजी को शादी बिल्कुल नहीं खली। बली नीचे चलिए, मालकिन बुला रही हैं। जयमाला का वक्त हो रहा है, बेटिया को तैयार कर दो। अचानक उसी औरत ने प्रवेश किया जो मुझे ऊपर तक छोड़ने आई थी। अच्छा अच्छा, तुम चलो, मैं आती हूँ। कुछ देर की खामोशी के बाद उन्होंने कहा, अमित तुम भी ड्रेस चेंज कर लो, अब बारात आने वाली ही होगी। ड्रेस चेंज कर लूँ? मैंने मजाक में लेने की कोशिश की। ऐसा ही ठीक हूँ, लड़की की शादी में क्या शो दिखाऊं? नहीं, ड्रेस चेंज कर लो। उनकी आवाज़ सख्त हो गई। अचानक मेरे सिर पर बिजली सी टूट पड़ी। शब्दों का अंबार मेरे गले में अटक गया। मैंने दीदी की ओर नज़र घुमाई तो वहां मुझे संशय की परत दर परत साफ सुलगती दिखाई दी। मेरे पास और कोई ड्रेस नहीं है। मैंने स्पष्ट हो जाना ही बेहतर समझा। उनके चेहरे का रंग उड़ गया। मुझे लगा मेरी तंगदस्ती ने उन्हें परेशान कर दिया। वे महाशून्य में खोई हुई किसी बहुत बड़ी समस्या का समाधान खोजने लगी। मैं अभी आई। वे नीचे चली गईं। कमरे की खामोशी ने मुझे दबोच लिया। मैंने दीवार पर लगी घड़ी के द्वारा कल सुबह जाने वाले आसाम मेल के बीच के घंटों की गणना की। मुझे मन ही मन माती पर गुस्सा आया, जिन्होंने इस स्थिति में फंसने को मजबूर किया। लेकिन सच तो यह भी है कि मेरे मन में दीदी के प्रति कहीं थोड़ा सा प्यार अटका हुआ था।
पर इस प्यार से हासिल क्या होना था? एक खालीपन के अलावा क्या मिला? और अभी क्या पता सुबह तक की लंबी कैद में क्या क्या जुल्म और सहने पड़े। अमित, नाश्ता कर लो। अचानक दीदी ने कमरे में प्रवेश किया। उन्होंने मेज पर पड़ी पत्रिकाओं को नीचे वाले खाने में रखकर ट्रे रख दिया। एक मग कॉफ़ी का मुझे पकड़ा दिया। मैंने कनखियों से उनका चेहरा देखा, जिस पर परेशानी की स्पष्ट झलकें दिखाई दी। तुम ट्यूशन के पैसों का क्या करते हो? उन्होंने तले हुए काजू की प्लेट मेरी ओर खिसकाई। एक एक शब्द जहरीले तीर की तरह दिल को भेद गया। एक टीचर के बच्चे बिना पढ़े लिखे न रह जाएं, इसलिए ट्यूशन के पैसों से मैंने उनकी पढ़ाई लिखाई का खर्च ओढ़ रखा है। मैंने यह बात कहनी चाहिए, पर खामोश रह गया। अपने आप को नंगा कर देने से क्या फ़ायदा? तुम्हारे पास कपड़े नहीं थे तो आए क्यों? एएमओ कर दिया होता, यहाँ तो फॉर्मेलिटी पूरी की गई थी। एक तुम हो कि आगे के शब्द उन्होंने गले में अटका लिए। काजू का नमकीन स्वाद कड़वाहट में बदल गया। कॉफ़ी और नाश्ते का दौर समाप्त हो गया। दूसरी प्लेटों का नाश्ता वैसा ही रखा रहा। तुम अपने जीजा जी से मिले हो? अभी नहीं, मैंने उनके सवाल पर अपनी खामोशी तोड़ी। वे पीछे के लॉन में खाने का अरेंजमेंट करा रहे हैं, तुम भी जाकर उनकी हेल्प करो। उन्होंने मेरा एयर बैग लेकर अलमारी में बंद कर दिया। वे आगे आगे और मैं उनके पीछे पीछे हो लिया। एक जीने के बाद आकर वे खुद खड़ी हो गईं। मैं तीन चार सीढ़ियां ही उतरा था कि उनकी आवाज़ सुनाई दी। अमित, मैं बिस्तर लगवा दूंगी, तुम मेरे कमरे में आकर सो जाना। शायद मुझे रात भर नीचे रह जाना पड़े। मैंने उनकी बात बगैर मुड़े सुन ली। लॉन में फैली भीड़ में मेरी आंखें जीजाजी को खोजने लगीं। सूट बूटधारी लोगों के बीच मैंने उन्हें देख लिया। मैं तेज कदमों से उनकी ओर बढ़ा। पास पहुंचते ही मैं उनके पैरों की ओर झुका तो उन्होंने फुर्ती से कंधों को पकड़कर उठा लिया। अमित कब आए? अभी अभी। अपनी दीदी से मिले? हाँ, उन्होंने ही मुझे यहाँ भेजा है। खन्ना साहब मेरे ब्रदर इन लॉ से मिलिए। जीजा जी ने सामने खड़े सज्जन से परिचय कराया। एमएससी भू आउट फर्स्ट करने के बाद पीएचडी कर रहे हैं। मुझे अमित कुमार कहते हैं। मैंने उन सज्जन से हाथ मिलाया। जीजा जी ने मुझे एकदम से बहुत सारे झूठ के नीचे दबा दिया, जहां से उभर कर मैं कह न सका कि एमएससी फाइनल में प्रैक्टिस में केवल पासिंग मार्क्स होने की वजह से कुछ मार्क्स कम हो गए, फर्स्ट क्लास नहीं पा सका। इस कारण you out first class कहने का हक मुझे नहीं है। गरीबी के कारण पीएचडी के सपने ने तो अब बदबू देना भी छोड़ दिया है। दीदी ने आपकी हेल्प के लिए भेजा है, बताइए मैं क्या करूं? मैंने जीजा जी से पूछा। यहाँ तो अरेंजमेंट हो गया, तुम अपने हालचाल सुनाओ। अब हम दोनों पंक्तिबद्ध मेजों के बीच आ गए। एक मेज के पास रुककर उन्होंने आवाज़ लगाई, यहाँ एक क्वार्टर प्लेट और रखना। एक व्यक्ति ने आकर उस कमी को पूरा कर दिया। घर पर सब लोग कैसे हैं? उन्होंने पुलाव की खुली प्लेट को ढकते हुए पूछा। सब ठीक है, मैंने संक्षिप्त सा उत्तर दिया। अचानक उन्होंने एक बच्चे को पुकारा, रे किधर आओ, अपने अमित मामा जी से मिलो।
रिंकू मेरे सामने आकर खड़ा हो गया। आंखों में सहमा सहमापन भरकर उसने अपने हाथ जोड़ दिए। किस क्लास में पढ़ते हो? मैंने उसे गोद में ले लिया। अभी तो केजी में ही हूँ। उसने अपने जुड़े हाथों में से सीधे हाथ को अपनी टाई की गांठ पर पहुंचा दिया। एक व्यक्ति ने बारात आने की खबर दी। सभी लोग फुर्ती में आ गए। जीजा जी ने हर एक मेज पर सर्व करने के लिए आदमी खड़ा कर दिया। पान सिगरेट वाले को आगे की तरफ पहुंचा दिया। इतना सब कराकर खुद बाहर की ओर चले गए। रिंकू ने गोद से उतरने की इच्छा जाहिर की। मैंने उसकी मूक इच्छा पर तुरंत निर्णय लेकर उसे गोद से उतार दिया। अब मैं इस माहौल में अकेला अजनबी सा खड़ा रह गया। मैं जीने से चढ़कर दीदी के कमरे में वापस आ गया। कमरे में इसी बीच तीसरे बेड का इंतजाम कर दिया गया था। कमरे में फैली ट्यूबलाइट की रोशनी एकाकीपन को और उजागर कर रही थी। मैंने खिड़की में पड़े पर्दे को हटाकर बाहर की ओर झांका। भीड़ के बीच में शराब के नशे में धुत कुछ जवान लड़के ले जाएंगे ले जाएंगे दिल वाले दुल्हनिया ले जाएंगे गीत को हिजड़ा रोटाइल में गा रहे थे। मैं वापस आकर पलंग पर बैठ गया। कुछ देर तो मैं यूं ही गुमसुम सा बैठा रहा, फिर जूते मोजे उतार कर पलंग पर लेट गया। मेरे मन मस्तिष्क में उस समय सबसे अहम सवाल यह था कि मैं दोनों चालीस रुपए वाली धोतियां दूं या ना दूं। दोनों ही स्थितियों में दीदी की बेइज्जती हो सकती है। अभी आप सुन रहे थे अवधेश श्रीवास्तव जी की लिखी कहानी दरार।